Hey guys welcome back to my channel. I hope you all are doing well. तो आज मैं शेयर करने वाली हूँ अपना ब्लॉग। आई होप कि आप सबको पसंद आएगा। थोड़ा सा भी पसंद आता है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो। आज के ब्लॉग में आपको क्या अच्छा लगा मुझे ज़रूर COMMENT करके बताइएगा। And thank you everyone for supporting me so much. इसी तरह से अपना प्यार बनाए रखिएगा और LIKE कमेंट्स करना मत भूलिएगा। So let's begin today's vlog. जय Shri Krishna, Radhe Radhe friends and good morning everyone. तो मॉर्निंग के बज चुके हैं, अभी आठ बज चुके हैं। आज जैसे कि इलेक्शन डे है हमारे यहाँ एमपी सतना में, तो रोशनी की भी छुट्टी थी, तो आज थोड़ा सा मैं देर से उठी थी और सुबह का सारा कुछ काम हो चुका था। पूजा भी आज मैंने नहाने धोने के बाद कर लिया है, सारा कुछ हो चुका है। बस अभी चलती हूँ मैं Kitchen में ब्रेकफास्ट बनाने के लिए। तो आज मैं बनाने वाली हूँ Instant Dosa और सब्जी। चटनी ऑलरेडी जो कोकोनट वाली चटनी है फ्रिज में रखी है, तो सब्जी और डोसा बनाऊंगी। और ये सूजी वाला डोसा होने वाला है जो कि फटाफट से बन जाता है, कोई भी आपको रखना, घोलना, पीसना कुछ भी नहीं पड़ेगा। तो आलू की सब्जी बनाने के लिए आलू मैंने पहले से बॉईल कर लिया था।
तो फ्रेंड्स, पिछले वाले जो ब्लॉग में अगर आपने देखा होगा, मैंने बनाया था इडली सांभर, सारा कुछ साउथ इंडियन डिश, और उसमें जो सांभर है ना, उसमें मैंने सांभर मसाला ऐड किया था जो दाल होती है, बट मुझसे वो क्लिप मिस हो गया। आप प्लीज सांभर मसाला जरूर डाल लीजिएगा, क्योंकि कई बार होता है हम वीडियो को इस तरह से लगाते हैं ना और उसको वॉइस ओवर देते जाते हैं, बिल्कुल मुझसे मिस हो गया, तो आप उसको प्लीज सांभर मसाला जरूर डाल लीजिएगा। बिना सांभर मसाले के जो सांभर दाल है ना, टेस्टी नहीं लगने वाला है, तो प्लीज डाल लीजिएगा। मैं बिल्कुल भूल गई, मिस हो गया बिल्कुल मुझसे क्लिप, और मैं वॉइस ओवर जैसे था ना वैसे ही करते गई, तो डालिएगा जरूर। तो यही मैं कहना चाहती हूँ, बिना उसके टेस्ट नहीं आने वाला है।
तो बॉईल किया हुआ आलू को मैंने छील लिया था, हल्का सा मैश कर लिया है और आलू की सब्जी बनाएंगे जो कि डोसा में डलता है। सेम टेस्ट आने वाला है फ्रेंड्स। ये इंस्टेंट जो डोसा बनेगा ना, बिल्कुल पता ही नहीं चलेगा कि ये दाल चावल का नहीं है, और बहुत अच्छे भी लगते हैं, फटाफट से बन भी जाते हैं। तो सबसे पहले ऑयल डालूंगी पैन में और इसको गर्म होने देते हैं। तो गर्म हो चुका है तेल, इसमें सरसों ऐड किया है, थोड़ा सा जीरा ऐड कर लेंगे और इसको अच्छे से पकने देंगे। इसके बाद मैं इसमें ऐड करूँगी थोड़ा सा ये चना दाल है, साथ में इसमें सफ़ेद उड़द दाल ऐड करते हैं और इसमें थोड़ा सा मूंगफली ऐड करके सबको एक साथ हल्का सा पका लेंगे। दाल बस जलनी नहीं चाहिए, तो अच्छा सा गोल्डन हो जाना चाहिए और मूंगफली भी पक चुकी है। इसके बाद मैं इसमें ऐड करने वाली हूँ प्याज और साथ में हरी मिर्च है, करी पत्ता है, जैसा आपको मिर्च खाना उस हिसाब से ऐड कर सकते हैं। इसको हल्का सा भूनेंगे, ओवर कुक नहीं करना है प्याज को। तो ये सारा कुछ कुक हो चुका है। अब इसमें ऐड करेंगे थोड़ा सा हल्दी पाउडर, साथ में मिर्ची पाउडर अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ऐड कीजिए। साथ में इसमें थोड़ा सा धनिया पाउडर ऐड किया है, नमक स्वाद के हिसाब से, जिस हिसाब से आलू है। और इसको थोड़ा सा मिक्स करेंगे, इसमें हल्का सा ऐड करेंगे पानी और इन मसालों को अच्छे से कुक करेंगे, क्योंकि हल्दी का टेस्ट अगर कच्चा रह जाता ना तो सब्जी का टेस्ट बिल्कुल बिगड़ जाता है। तो पानी डालकर इसको मसाले को अच्छे से कुक करेंगे। साथ में मैंने इसमें ऐड किया है थोड़ा सा सांभर का मसाला। आलू की सब्जी जो बनाते हैं ना डोसा के लिए, उसमें हल्का सा सांभर मसाला ऐड कीजिए तो अच्छा सा टेस्ट आता है। मसाले को अच्छे से भूनने के बाद मैंने बॉईल किया हुआ और मैश किया हुआ आलू डाला है। और आज मेरे पास एक्चुअली धनिया पत्ता नहीं है तो फ्रेंड्स इसी तरह से मैं बना रही हूँ। अच्छे से इसको मैश कर लेना है। दो से तीन मिनट अच्छे से कुक किया था आलू के मसाले के साथ और ये बन चुका है आलू की सब्जी जो कि डोसा में डलता है। अब Instant Dosa बनाने के लिए मैं लूँगी करीब ये 350 ग्राम के करीब करीब मैंने सूजी लिया है। और कोई भी सूजी आप ले सकते हो, हल्का दानेदार जो होता है वो भी, या बारीक सूजी, क्योंकि हम इसको पीसने वाले हैं। ये इंस्टेंट होगा तो फटाफट से ये आपको रखने की भी ज़रूरत नहीं रहती है, आप इसको पीस सकते हो। तो मैंने सूजी ऐड किया है एक बड़े बोल के करीब करीब आप समझ लीजिए। इसके बाद मैंने हाफ कटोरी के करीब इसमें डाला है दही, ये फ्रेश दही लिया है मैंने। और इसमें करीब डेढ़ कटोरी के करीब इसमें पानी ऐड करेंगे, बाद में पानी एडजस्ट कर सकते हैं बट अभी उतना ज़्यादा नहीं डालना है। और इसको सिंपल पीस लेना है, थोड़ा सा ये बिल्कुल जैसे कि बैटर जैसा हो जाता है, अच्छे से पीस लेना है दो से तीन बार चलाते हुए। तो ये आप देख सकते हो बैटर बनकर तैयार है। पानी हम बाद में एडजस्ट करेंगे, जिस हिसाब से डोसा का बैटर होता है ना उसी हिसाब से हमें करना है। तो मैं इसको डाल लेती हूँ एक बोल में। तो ये थोड़ा सा थिक है, अब मैं इसमें पानी थोड़ा सा एडजस्ट कर लूँगी। अगर आपको इडली बनाना है तो थोड़ा सा थिक रखिएगा और इसमें नमक और इनो फ्रूट सॉल्ट डाल के भी आप इडली बना सकते हो। मैं बनाने वाली हूँ डोसा, तो इसको थोड़ा सा पतला ही रखेंगे। इसके बाद मैंने थोड़ा सा पानी ऐड करके मिक्स कर लिया था, थोड़ा सा इसमें नमक ऐड किया है और हल्का सा बिल्कुल पिंच ऑफ सोडा ऐड करेंगे, जिससे कि डोसा अच्छे बनेंगे फ्रेंड्स। और इसको दोबारा से अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। तो इसकी कंसिस्टेंसी आप देख सकते हो, इस तरह से फ्लोइंग रहना चाहिए, क्योंकि डोसा के लिए जो है ना पतला ही लगता है बैटर। तो मैंने सबसे पहले जो तवा को थोड़ा सा ऑयल डाल के टिश्यू पेपर से अच्छे से पोंछ लिया है और अच्छे से जो तवा है ना गर्म हो जाना चाहिए, तब आपको स्प्रेड करना चाहिए। ठंडे तवा में डाल देंगे तो भी आप स्प्रेड नहीं कर पाओगे और बहुत ज़्यादा अगर हीट हो जाता है तवा तब भी आप स्प्रेड नहीं कर पाओगे। तो फर्स्ट ऑफ ऑल ऑयल डाल के थोड़ा सा पोंछ लीजिए, फिर इस तरह से बैटर को फैलाना है और बस ऊपर से ऑयल ऐड करना है और फटाफट से जैसे ही एक तरफ से होगा इसको फ्लिप कर लेंगे। और फ्लिप करने के बाद इसको थोड़ा सा मैं ना।
क्रिस्पी वाला मैंने सेका है, रोल कर लेंगे और ये तैयार हो जाएगा डोसा। इसी तरह से बना लेंगे और ये बिल्कुल पता नहीं लगता कि ये सूजी का बना हुआ। जब नेक्स्ट Round आप करते हैं ना तो थोड़ा सा आपको पानी छिड़कना होता है, जिससे कि जो तवा का टेम्परेचर डाउन हो जाता है, वरना गरम-गरम तवा में आप डालोगे ना तो वो बैटर अच्छे से नहीं फैलेगा। तो हर बार जब भी आप बनाते हो डोसा तो थोड़ा सा पानी का छींटा देना पड़ता है टेम्परेचर डाउन करने के लिए। तो इसी तरह से मैं सारा तैयार कर लूँगी। एक तरफ जो है ना पकने के बाद ऊपर से ऑयल डाला, फ्लिप करते हुए इसको रोल कर लूँगी। रोशनी को थोड़ा सा सॉफ्ट वाला डोसा अच्छा लगता है, कई लोगों को थोड़ा सा क्रिस्पी वाला जैसे कि होता है ना पेपर डोसा, इस तरह से भी आप बना सकते हो। तो आपको बहुत अच्छा सा टेस्ट आने वाला है फ्रेंड्स। और ये कई बार मैं रोशनी को भी देती हूँ उत्तपम वगैरह भी बना के। अगर आपको उत्तपम बनाना है तो थोड़ा सा बैटर थिक रखिएगा, बस सेम प्रोसेस है बाकी जैसे डोसा बनता है। तो इसमें मैंने रख दी है सब्जी, डोसा और ये पहले चटनी रखी थी, उस दिन मैंने बनाया था ना इडली, कोकोनट वाली चटनी फ्रिज में रखी थी, उसी को मैंने साथ में रख दिया है चटनी। और सबसे पहले पापा को दे देती हूँ और साथ ही साथ मैं और सेकते जाऊँगी और देते जाऊँगी। तो बाकी का भी डोसा मैं इसी तरह से तैयार कर लेती हूँ। तो रोशनी की आज छुट्टी है तो मैंने सोचा चलो आज डोसा बना लिया जाए और ये इंस्टेंट वाला तो फटाफट से बन जाता है। छुट्टी वाले दिन थोड़ा सा आलस आता है, फिर भी लगता है कि चलो, जबकि काफ़ी ज़्यादा टाइम रहता है क्योंकि आज कोचिंग भी नहीं जाना, आज कोचिंग की भी छुट्टी है, स्कूल की भी छुट्टी है, बट आज मुझे लग रहा था कि आज शूट नहीं करती हूँ, फिर लगा चलो शूट कर ही लेते हैं क्योंकि आज टाइम है, आराम आराम से करने से भी हो जाएगा। तो पापा को और मैंने बना के दे दिया था और हम दोनों ने भी एंजॉय किया अपना ब्रेकफास्ट।
अभी बज रहे हैं साढ़े बारह, मैं आई हूँ Kitchen में बनाने को लंच। तो आज मैं बनाऊंगी एक ऐसी रेसिपी जो One pot meal होने वाला है। थोड़ा सा यूनिक सी रेसिपी, आप इसको ट्राई कर सकते हो। जैसे बहुत कुछ ज्यादा बनाने का मन नहीं है और फटाफट से कुछ बन जाए ना, तो इस तरह की चीजें ट्राई कर सकते हो।
तो आज जो रेसिपी मैं बनाने वाली हूँ उसमें छोले का यूज़ होने वाला है और राइस का। तो ये छोले को आपको ओवरनाइट सोक करके रख देना है। रात भर ये सोख रहा है, अच्छे से फूल चुका है। और अभी आफ्टरनून की जो लंच तैयारी हो रही है, सबसे पहले कुकर में डालना है छोले को, पानी ऐड करना है थोड़ा सा और इसको प्रेशर कुक करने वाले हैं। चार सीटी करीब करीब मैंने लगाया था मीडियम फ्लेम पर और ये अच्छे से कुक हो चुका है, स्टीम निकल चुकी थी। तो इसको चेक कर लेना, इसको घोलना नहीं है फ्रेंड्स, बस ये अच्छे से पक जाए, टूटे टूटे से नहीं होना है। तो इस तरह से बस दबा के देखेंगे अच्छे से प्रेशर कुक हो चुका है। मैंने इसको निकाल दिया है एक बोल में, ये बॉईल किया हुआ छोले हैं और जो पानी है तो बस हमें छोले की ज़रूरत है। जो पानी है ना, छोले का पानी आप सब्जी की करी में डाल सकते हो या सूप बना सकते हो। तो ये चावल को अब मैं बॉईल कर लेती हूँ। ये बासमती राइस को सबसे पहले जो है ना आधे घंटे के लिए वॉश करके आपको फुला के रख देना है। फिर इसके बाद मैंने बॉईल किया था, ओनली एटी परसेंट इसको बॉईल किया था मीडियम टू हाई फ्लेम पर। अच्छे से बॉइलिंग वाटर में आपको जो है ना सोक किया हुआ बासमती राइस ऐड करना है और ओनली नाइन्टी परसेंट कुक करना है ताकि ये टूटे नहीं।
जब ये कुक हो चुका था तब मैंने इसको छन्नी में छान लिया था और एक बड़े प्लेट में इस तरह से डाल लिया है। थोड़ा सा फैला लेंगे और इसको ठंडा होने के लिए रखेंगे। आप चाहे तो लेफ़्ट ओवर राइस से भी बना सकते हो।
इसमें डालने के लिए मैंने जैसे कि छोले बॉयल हो चुका है, अभी मैं इसमें यूज़ करने वाली हूँ जो भी मेरे पास वेजिटेबल्स थे, लाइक ये ऑरेंज वाला गाजर अभी जो गर्मी में आता है ना, इसको मद्रासी गाजर भी कहते हैं और ये सांबर में एक्चुअली डलता है। साथ में शिमला मिर्च है, बीन्स को मैंने कट कर लिया, बारीक चॉप किया हुआ प्याज है और इन सबसे काफी ज्यादा ये हेल्दी सा डिश हो जाता है। तो ये सारा कुछ हम यूज करने वाले हैं इस One pot meal में।
तो अब तड़के की तैयारी करते हैं फ्रेंड्स। इन सबको असेंबल करना होगा। सबसे पहले मैंने तेल डाला है, पैन में अच्छे से गर्म होने दिया था। फिर इसके बाद ये जो बॉईल किया हुआ छोले है ना, आप देख सकते हो ये बिल्कुल घुले नहीं है बट अच्छे से पके हुए हैं। इसको तीन से चार मिनट अच्छे से हाई फ्लेम पर चलाते हुए कंटिन्यूस आपको पकाना है। फिर इसके बाद थोड़ा सा नमक डालना है, थोड़ा सा हल्दी डालना है, मिर्ची पाउडर डालकर और दो मिनट और पका लेंगे चलाते हुए। तो हाई फ्लेम पर ही इसे करना है, बस इसका जो मसाले का भी टेस्ट अच्छे से आ जाए। और ये जो है ना छोले भुन चुका है और इसी को हम डाल के जो राइस में डालेंगे तो बहुत अच्छा सा टेस्ट आता है। आप छोले की क्वांटिटी बढ़ा भी सकते हो जैसा आपको पसंद हो। एक बार आप इसको खाओगे ना तो बहुत अच्छा लगने वाला है। और इसके बाद दोबारा से मैंने ऑयल डाला था पैन में, इसको गर्म होने देते हैं। जीरा ऐड किया है और इसके बाद मैंने हरी मिर्च डाला है। जितना चाहो आप मिर्च मसाला ऐड कर सकते हैं। अच्छे से इसको थोड़ा सा फ्राई कर लिया है। इसके बाद जो शिमला मिर्च है, गाजर है, बीन्स है, प्याज है ना, वो सारा कुछ मैंने डाल लिया है। थोड़ा सा इसमें नमक ऐड कर लेते हैं ताकि ये जल्दी पक जाए और हाई फ्लेम पर इसको थोड़ा सा स्टर फ्राई करेंगे। इसको ओवर कुक नहीं करना है। इसके बाद मैं इसमें ऐड करने वाली हूँ वन टीस्पून के करीब अदरक लहसुन का पेस्ट। आप चाहे तो पहले से बारीक चॉप किया हुआ भी डाल सकते हो, सब्जी के साथ भून सकते हो। मैंने पेस्ट का यूज़ किया अदरक लहसुन का। इसको भी हल्का सा भूनने के बाद मैंने इसमें ऐड किया है मिर्ची पाउडर, अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ऐड कर सकते हैं, हल्दी पाउडर फॉर कलर एंड थोड़ा सा जो है ना नमक ऐड किया। जिस हिसाब से चावल है उस हिसाब से मैंने नमक ऐड किया चावल के हिसाब से। और हल्का सा इसमें पानी ऐड करेंगे और मसाले को अच्छे से भून लेंगे। तो ये अच्छे से भुन चुका है। बस इसमें ऐड करेंगे ये बॉईल किया हुआ ये खिले खिले राइस आप देख सकते हो, क्योंकि इसको ज़्यादा मैंने कुक नहीं किया और ठंडा करने के बाद इसको डालेंगे तो अच्छा बनता है। आप चाहे तो कोई भी राइस लेफ्ट ओवर राइस से भी इसको कर सकते हैं, बट एक बार इस तरह से बासमती राइस जैसे बच भी जाते हैं ना तब भी आप इसको ट्राई कर सकते हो। इसके बाद मैंने भुना हुआ ये जो छोले हैं ना वो ऐड किया था, काली मिर्च का पाउडर ऐड किया है, चिली फ्लेक्स ऐड किया है, थोड़ा सा छोले का मसाला ऐड कर दीजिए। अगर आपके पास छोले का मसाला नहीं है तो आप गरम मसाला इसमें इस समय ऐड कर सकते हैं। मैंने इसमें छोले का मसाला ऐड किया और भी अच्छा टेस्ट आता, अच्छे से मिक्स कर लिया था। फ्लेम को अभी मैंने मीडियम रखा है। इसके बाद लास्ट में थोड़ा सा मैंने डाला है इसमें नींबू का रस, एक बड़ा नींबू का रस, और इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे, थोड़ी देर अच्छे से पका लेंगे और ये खिले खिले बहुत ही टेस्टी सा One pot meal बनकर तैयार है।
और इसके बाद मैंने थोड़ा सा Raita बना लिया था, बस थोड़ा सा फ्रेश दही लिया है, अच्छे से मैंने फेंट लिया था, थोड़ा सा नमक डाला है, थोड़ा सा मैंने भुना हुआ जीरा पाउडर ऐड कर लिया था और जो भी वेजिटेबल्स है ना वो सारा कुछ मैं ऐड कर दूँगी। इसमें थोड़ा सा या तो चाट मसाला ऐड कीजिए या इस तरह से मैंने थोड़ा सा मैगी का मैजिक मसाला ऐड किया है, इससे बहुत अच्छा सा टेस्ट आता है, एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। और इसमें हल्का सा पानी ऐड करके मिक्स कर लूँगी, थोड़ा सा ये थिक है और जो भी सब्ज़ी है ना वो ऐड कर सकते हैं। इसके साथ Raita अच्छा जाता है, इसलिए मैं बना रही हूँ। खीरा, थोड़ा सा प्याज, हरी मिर्च और टमाटर डालकर मैंने मिक्स कर लिया, Raita बनकर तैयार है। अब कर लेते हैं डिश आउट।
तो फ्रेंड्स ये है आज का हमारा लंच। इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा और साथ में Raita हो तो और भी ज़्यादा टेस्टी लगता है, इसलिए मैंने Raita भी बना लिया है।
तो बस मैंने प्लेटिंग कर दी है और दादाजी को रोशनी दे देगी। रोशनी को भी अभी मैं दे देती हूँ, मैं अभी नहीं खाने वाली हूँ, मुझे अभी भूख नहीं है। सुबह डोसा खाया था, जब मन होगा तब खा लूँगी या तो फिर नाइट में डिनर में खा लूँगी। और इसके बाद काफ़ी सारे जो बर्तन हो चुके थे उसको सारा कुछ मैंने क्लीन अप कर दिया था, जो भी बड़े बर्तन है वो सारा कुछ। और तो सुबह के जो ब्रेकफास्ट के बर्तन थे वो भी साथ ही साथ ज़्यादा हो गया था बिल्कुल, तो अभी मैं क्लीन अप करके रख दूँगी। आज मैंने एक्चुअली कपड़े भी वॉश करने के लिए रखे हैं मशीन में, थोड़ा सा ज़्यादा ही कपड़े थे तो मैंने सोचा मशीन में डाल दूँ। कपड़े धुल चुके हैं, बस उसको ड्राई वगैरह कर दूँगी, बाद में सुखाऊँगी। वैसे भी गर्मी है, सूख जाते हैं जल्दी। तो अभी करीब बज चुके हैं फ्रेंड्स, ढाई के करीब बज चुके हैं। आज खाना पीना जल्दी हो गया था। आज मैं बनाने वाली हूँ समर स्पेशल रेसिपी जो होने वाला है Mango phirni. तो इसके लिए अच्छे से बिल्कुल येलो वाले पके हुए आम लीजिए, जो भी आपके पसंद है, बट येलो वाले अच्छे से पके हुए स्वीट वाले आम लेंगे ना तो बहुत अच्छे लगेंगे। तो मैंने करीब दो चम्मच के करीब ये एक चावल थे, थोड़े से बड़े चम्मच के करीब, इसको आधे घंटे के लिए फुला के रख दिया था ताकि अच्छे से फूल जाए, क्योंकि हम जो बनाने वाले हैं राइस पुडिंग कह लीजिए, मैंगो राइस पुडिंग या फिरनी कह लीजिए, Mango phirni, उसके लिए चावल की ज़रूरत पड़ती है। तो चावल को अच्छे से भिगो के रख देना पहले से ही, फिर इसको थोड़ा सा पानी डालकर पीस लेंगे। ज़्यादा पानी नहीं ऐड करना है, हल्का सा पानी डालकर इसको पीस लेना है। ये थोड़े से बिल्कुल छोटे-छोटे दाने हो जाने चाहिए, बहुत ज़्यादा भी पाउडर पेस्ट नहीं बनाना है फ्रेंड्स। थोड़ा सा फिरनी में ना बाइट आता है चावल का तो अच्छे लगते हैं। इस तरह से मैंने हल्का सा दानेदार पीस लिया है, बिल्कुल छोटे-छोटे से दाने हो जाने चाहिए। और पानी डालकर जब आप चावल को पीसोगे तो थोड़ा सा अच्छे से पिस जाएगा।
अब ये आधा किलो से ऊपर थोड़ा सा दूध है और इसमें मैंने ये जो पिसा हुआ चावल है ना, उसको ऐड कर दिया है और बिल्कुल स्लो फ्लेम पर इसको चलाते हुए पकाते जाएँगे। बीच बीच में चलाना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, कई बार ये बॉटम पैन में लग जाएगा और जल जाता है क्योंकि ये हमने थोड़ा सा पिसा है। इसको स्लो फ्लेम पर मैंने कुक कर लिया था, ये काफ़ी हद तक गाढ़ा हो चुका है और ये जो चावल है ना पक चुके थे। फिर इसके बाद मैंने थोड़ा सा इलायची पाउडर ऐड किया है, करीब पाँच चम्मच के करीब मैंने इसमें ऐड किया, चार से पाँच चम्मच ऐड कीजिए। शक्कर आप चाहे तो इसमें हल्का सा कंडेंस मिल्क भी ऐड कर सकते हैं। शक्कर उसी हिसाब से ऐड करना जिस हिसाब से Mango का टेस्ट है। Mango अगर मीठा है तो शक्कर कम लगेगा, Mango अगर खट्टा है मतलब कम मीठा है तो शक्कर उसी हिसाब से सारा कुछ डिपेंड करता है। तो इस तरह से मैंने Mango आधा किलो के करीब ये Mango है, दो Mango, उसका मैंने इस तरह से क्यूब्स में कट कर लिया Mango को और इसको बिल्कुल फाइन सा पीस लेंगे मिक्सी जार में। तो कोई भी चंक्स नहीं रहने चाहिए, बिल्कुल अच्छा सा पेस्ट बना लेंगे। ये Mango का बिल्कुल पल्प आप देख सकते हो, बिल्कुल अच्छे से पेस्ट जैसा बन चुका है। और ये जो है ना, जो चावल वाली जो है, उसको ठंडा करने के बाद ही आपको इसको डालना है। तो मैंने पहले से ही जो बन चुका था ना चावल और जो दूध की खीर, उसको बिल्कुल ठंडा कर लेना है, तब ये Mango का पेस्ट ऐड करना है। गरम गरम में ऐड नहीं करते हैं। और इसको अच्छे से बिल्कुल फेंट लेना है, मिक्स कर लेना। आप देख सकते हो कितना ज़्यादा स्मूथ दिख रहा है। तो ठंडा करने के बाद ही आपको Mango का पेस्ट ऐड करना होता है, इस बात का ख्याल रखिएगा। तो ये मेरे पास मिट्टी के बर्तन थे, मिट्टी के बर्तन में ही एक्चुअली फिरनी को सर्व करते। सबसे पहले मैंने भगवान जी के लिए निकाल लिया था थोड़ी सी फिरनी, मैंने प्लेट में ऊपर से थोड़ा सा बादाम चॉप किया हुआ जो है ना, इस तरह से कतरन डाल दिया था। और साथ ही साथ ये जो मिट्टी वाले बर्तन है उसमें भी मैंने डाल लिया है फिरनी को। बचा हुआ मैंने एक बोल में ऐड कर दिया, ऊपर से थोड़ा सा आलमंड्स ऐड कर दिया यानी बादाम। अगर आपको जल्दी खाना है तो डीप फ्रीज़र में रख दीजिए, तुरंत ये ठंडा हो जाएगा, फिर खा सकते हैं। अगर थोड़ा सा देर से खाना है तो नॉर्मल फ्रिज में रखिए और आराम से इसको चिल होने दीजिए, ये ठंडा ठंडा ही अच्छा लगता है फ्रेंड्स। तो इस तरह से ऊपर से मैंने फॉयल रैप कर दिया है और इसको डीप फ्रीज़र में रख दूँगी। इसी तरह से बाहर में भी मिलता है फ्रेंड्स शॉप में। और तो मिट्टी वाले जो बर्तन में फिरनी है उसको मैंने ऊपर रखा है डीप फ्रीज़र में, ताकि वो जल्दी से ठंडा हो जाएगा। बाकी का मैंने नीचे रख दिया है और अभी भगवान जी को भी चढ़ा देते हैं, उनके लिए पहले से ही मैंने प्लेट में निकाल के रखा था। तब तक जो है ना फ्रीज़र में ठंडा हो रहा है, तो अभी भगवान जी को भोग लगा देते हैं। और आज थोड़ा सा वेदर चेंज होने लगा है, वैसे तो काफ़ी ज़्यादा यहाँ पर गर्मी हो रखी है और आज इलेक्शन वाला दिन है तो आज सारा ही कुछ बंद है फ्रेंड्स, और स्कूल वगैरह सभी कुछ बंद था। तो रोशनी घर पे थी तो आज कुछ स्पेशल बना ही लिया। तो भगवान जी को मैंने भोग लगा दिया। इसके बाद कपड़े वगैरह सारा कुछ ड्रायर हो चुका था, तो ये सारा कुछ अभी मैं सुखा देती हूँ जब तक जो फिरनी है ना वो भी ठंडी हो जाएगी अच्छे से।
तो कपड़े वगैरह सुखा चुके थे और सारा कुछ मेरा काम हो चुका था। आज सुबह से मैं लगी थी और ये करीब बज रहे हैं अभी चार से ऊपर हो चुका है। मैं आई हूँ रूम में, थोड़ा सा रेस्ट करूँगी एसी में।
तो फ्रेंड्स आज का वेदर काफ़ी ज़्यादा अच्छा हो रखा है तो सोचा बालकनी में बैठ के खाया जाए। कपड़े भी ऑलमोस्ट अभी सूख चुके हैं, थोड़ी देर पहले ही मैंने डाला था।
तो फिरनी जो डीप फ्रीज़र में थी अच्छे से बिल्कुल ठंडी हो चुकी थी। चिल खाइए तो ये Mango phirni बहुत ज़्यादा अच्छी लगती है। पापा को भी मैंने दे दिया था और रोशनी और मैं भी थोड़ा सा एंजॉय कर रहे हैं वेदर। वैसे बारिश वारिश नहीं हुई थी, थोड़ा बहुत हवा चली थी। तो आज का व्लॉग मैं एंड अप करती हूँ। I hope you like this video. नए हैं तो सब्सक्राइब कीजिएगा। Bye bye, take care.